होस्ट निहारिका। पर जानते हैं आप कि कार्यक्रम की शुरुआत हम करते हैं अपने पहले सेगमेंट से, अनमोल वचन। अगर आप देखेंगे ना तो हमारे जितने भी पर्व त्यौहार होते हैं उनमें कुछ न कुछ संदेश छुपा होता है हमारे जीवन को उत्तम बनाने के लिए। ठीक उसी तरह से जो महापुरुषों की वाणी होती है, जो उनके कथन होते हैं, जो उनके विचार होते हैं, उनमें भी बहुत सारे संदेश होते हैं ताकि हम अपने जीवन को सुंदर और सफल बना सकें। और इसीलिए तो होता है हमारा ये पहला सेगमेंट अनमोल वचन। आज जो कथन हमने लिया है वो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का। आइए नज़र डालते हैं।
हो सकता है हम ठोकर खाकर गिर पड़े, पर हम उठ सकते हैं। लड़ाई से भागने से तो इतना अच्छा ही है।
और अब बारी हमारे दूसरे सेगमेंट की। बहुत ही रोचक होता है अपने इतिहास को जानना, अपने अतीत से जुड़ना और ये जानना कि कौन सी ऐसी घटनाएँ थी जिन्होंने आज के दिन को विशेष बनाया है। और इन सारी बातों को समेट कर हम लाते हैं अपने इस दूसरे सेगमेंट में जिसका नाम है इतिहास के पन्नों से। आइए पलटते हैं इतिहास के पन्नों को और देखते हैं क्या है विशेष आज के इतिहास में। अब हम उस पड़ाव पर हैं दर्शकों जहां हम आपकी मुलाकात कराते हैं अपने मेहमान से। अगर मैं बात करूं आज के मेहमान की तो मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि आज हम छठ पर्व से जुड़ी हुई बातें करेंगे। बहुत सारे ऐसे विधि विधान हैं जिनके पीछे बहुत ही गहरा वैज्ञानिक सोच भी है। इसके अलावा कई सारी कथाएं भी प्रचलित हैं और हम सभी के लिए जानना ज़रूरी होता है कि जो भी विधान है उन्हें हम सही तरीके से करें ताकि जो छठ पर्व की महत्ता है उसको सही तरीके से हम निभा भी पाए। और इसके लिए इन सारी जानकारी के लिए हमने आमंत्रित किया है ज्योतिषाचार्य डॉक्टर राजनाथ झा जी को। आपको बताऊं कि आप निदेशक हैं ज्योतिर्वेद विज्ञान संस्थान कंकड़बाग पटना में और आपने ज्योतिष विज्ञान में पीएचडी की डिग्री भी हासिल की है। <clears throat> स्वागत आपका कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
बहुत अच्छा लगता है जब आपके जैसे विद्वान लोगों से मुलाकात होती है। डॉक्टर राजनाथ झा, हमारे दर्शक भी बड़े उत्सुक हैं इस बात की जानकारी को लेने के लिए कि कैसे हम जो विधि विधान है उनको सही तरीके से करें। तो हमारे सभी दर्शकों के लिए बेहद की ओर से बेहद अभिनंदन, स्वागत आपका कार्यक्रम में सबसे पहले।
धन्यवाद।
और साथ ही जो पहला सवाल मेरे मन में आपसे जानने के लिए आ रहा है, ये जो छठ पर्व है इसकी महत्ता के बारे में कुछ हमारे दर्शकों को बताएं और इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, इसका जो पुरातन काल से जो इसका कनेक्शन है, इसका जो रिश्ता है वो क्या है?
देखिए, ये छठ पर्व की जो महत्ता रही है, हमारे भारतवर्ष में वैदिक काल से लेकर वैदिक काल, पौराण पौराण, पुराण आदि काल में से ही प्रचलित रही है।
हम्म। जी।
ऋग्वेद में सूर्य को आत्मा कहा गया।
हम्म।
कहा गया सूर्य आत्मा जगतस्तस्तुकश्च। सूर्य जो है ना, ये समस्त चराचर सृष्टि के आत्मा है।
बिल्कुल।
आत्मा कारक ग्रह सूर्य ही हैं और सूर्य तो नारायण है, प्रत्यक्ष देव हैं, जिनका दर्शन हमें होता है।
हम्म।
और कोई भी ऊर्जा अगर हम उपासना करते हैं ना, किसी भी देव का अगर हम पूजन करते हैं, तो वो पूजन का जो प्रतिफल हमें ऊर्जा प्राप्त होती है वो सूर्य के कारण ही होती है।
हम्म।
तो सूर्य जो है वो जगत के आत्मा है।
बिल्कुल।
तो सूर्यात्मा जगतस्थ सुखश्च ऋग्वेद में ऐसा उल्लेखित है, वर्णन है।
वर्णन मिलता है। हम्म। हम्म।
तो छठ पर्व या सूर्य की उपासना का पर्व वैदिक काल से ही प्रचलित रही है हमारे राष्ट्र में। और सूर्य को प्राचीन काल से ही हम देशवासी, देश क्या समस्त विश्व ही सूर्य के सूर्य के बगैर तो आ, कुछ नहीं हो सकता। सूर्य के रश्मि में ये प्रभाव है, इसका वैज्ञानिक कारण भी बहुत सारे हैं, आध्यात्मिक कारण भी बहुत सारे हैं, क्योंकि हर चीज़ जो है सूर्य के किरण पे ही निर्भर करता है।
बिल्कुल सही। हम्म।
अगर सूर्य का किरण दूषित अन्न पे अन्न पे पड़े तो अन्न दूषित हो जाता, सूर्य का किरण जल पे न पड़े तो जल दूषित हो जाता, सूर्य का किरण अगर कुछ मतलब घर में ना जाए तो घर की वातावरण दूषित हो जाती।
जी जी। हम्म। बिल्कुल सही।
तो सूर्य तो जीवन है, सूर्य तो मानव मात्र का, जीव मात्र का, संसार का जीवन है। तो सूर्य आस्था का पर्व है ये छठ का पर्व, और इसकी वैज्ञानिक इसकी प्राचीनता वैदिक काल, पौराणिक काल से है।
जी। जी जी। जैसा कि आपने बताया कि पुरातन काल से ही हम वैदिक काल से ही इस पूजा का विधान चलता चला आ रहा है और आज भी हम बड़ी ही निष्ठा से, बड़े ही शुचिता के साथ, पवित्रता के साथ इस महापर्व को करते हैं। और मैं बिहार की बात क्या करूँ, अब तो ये हर जगह भी इस पर्व को मनाया जाने लगा। देश के अलावा विदेश में भी लोग उतनी ही निष्ठा के साथ, उतनी ही पवित्रता के साथ इस महापर्व का आयोजन करते हैं, छठी मैया को नमन करते हैं और सूर्यदेव को नमन करते हैं। एक बहुत अच्छी बात है इस महापर्व में कि जो सूर्यदेव हैं वो एक प्रत्यक्ष देव हैं, जिन्हें हम रोज़ देखते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं और जैसा कि आपने भी कहा कि उनकी जो रश्मियाँ हैं वो जीवन का संचार करती हैं हमारी इस धरा पर। तो जो व्रत विधान है, ये चार दिनों का पर्व होता है, तो शुरुआत हम करते हैं नहाए खाए के विधान के साथ। तो इसके बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएं कि जो नहाए खाए की शुरुआत होती है उस दिन क्या-क्या विधि विधान क्या है और कैसे इस दिन में पूजा पाठ किया जाता है?
दरअसल कार्तिक मास को धर्म मास माना गया।
अच्छा।
कार्तिक मास बहुत ही पवित्र मास है और कार्तिक मास में कार्तिक शुक्ल चतुर्थी से ये छठ का चार दिन का पर्व आरंभ हो जाता।
हम्म।
चतुर्थी चौथ चौथ तिथि जो होती है वहाँ से नहाय खाए आरंभ हो जाता।
हम्म।
नहाय खाए का तात्पर्य ये है कि इस दिन से हम आगामी जो व्रत करेंगे, कोई भी व्रत अगर हम करते हैं तो हमारी शरीर की शुद्धता आवश्यक है।
जी। हम्म।
अगर हम शरीर से शुद्ध होंगे तो उसके बाद ही कोई व्रत या कोई अनुष्ठान या कोई उपासना हमारा आ, सफल माना जाएगा।
बिल्कुल। हम्म। सफल माना जाएगा या हम्म।
तो शरीर के शुद्ध्यर्थ, शरीर को नियमबद्ध करने के लिए नहाय खाए से ये आरंभ हो जाता।
हम्म।
नहाय खाए के दिन व्रती लोग जो होते हैं वो सुपाच्य भोजन करते हैं और एक संध्या भोजन करते हैं।
अच्छा।
इसका दो कारण है।
हम्म।
एक आध्यात्मिक कारण है कि आध्यात्मिक ऊर्जा का संचरण होता है, हमारे शरीर में जो इंद्रियां हैं वो इंद्रियों का निग्रह होता है, इंद्रियों पे हमें इंद्रियों पे हमें इंद्रियों पे हमें वश होता है और जब तक हम इंद्रियों पे वश ना हो तो कोई भी व्रत जो है आप नहीं कर सकते।
वश करने की एक परंपरा कह लीजिए। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो नहाय खाए से आरंभ होता है। आज व्रती लोग श्रद्धापूर्वक स्नान करते हैं, स्नान ध्यान आदि करके एक अलग सा उमंग होता है छठ व्रत में आप देखिएगा।
हम्म। जी जी।
और सुपाच्य भोजन जो होता है, एक संध्या भोजन करते हैं और जैसे कद्दू वगैरह सुपाच्य भोजन कहा जाता है इसको।
हम्म।
और जो पचने में दिक्कत जिस भोजन से ना हो तो नहाए खाए से संयम आरंभ कर देते हैं।
अच्छा।
चतुर्थी के दिन, चौथ के दिन लोग नहाए खाए और संयम पूर्वक इस व्रत का आरंभ करते हैं,
हम्म। हम्म, जैसे कि आपने बताया कि चतुर्थी के दिन नहाए खाए किया जाता है और उस दिन जो भोजन होता है वो बहुत सुपाच्य होता है और एक तरीके से अपने आप को संयमित करना और पूजा के विधि विधान की शुरुआत करना कि बहुत ही शुचिता के साथ, अपने पवित्र शरीर के साथ और अपनी आत्मा के शुद्धिकरण के साथ इस व्रत का अनुष्ठान जो है वो व्रती करते हैं।
शुरुआत कर।
और जो पूजा का प्रसाद होता है नहाए खाए के दिन भी, उसका वितरण भी पूरे परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ किया जाता है।
हाँ, किया जाता
और मैं मुझे कुछ यूँ लगता है कि जो प्रसाद हम ग्रहण करते हैं ना, उसमें एक अलग ही स्वाद आ जाता है। शायद उसे कह लीजिए कि ईश्वर ने हमें आशीर्वाद दे दिया जब हम उस प्रसाद को ग्रहण करते हैं।
बिल्कुल। कोई भी चीज़ अगर श्रद्धा और भक्ति और विश्वास से निर्माण होना तो उसकी सुगंध कुछ अलग ही हो जाती है, जिसमें आस्था, श्रद्धा, विश्वास और दैवी कृपा, ये तीन चार चीज़ जो हैं ये प्रधान बनाता है उस प्रसाद को।
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी।
और वो प्रसाद का स्वाद से लेकर के वो अमृत तत्व हो जाता है। उसे ग्रहण करने से सब मानो कि मतलब सूर्य जो है ना, वही परमात्मा है और वही अंतरात्मा है।
हम्म।
सूर्य को अगर वैदिक साहित्य में देखा जाए तो सूर्य को परमात्मा की संज्ञा दी गई है और परमात्मा और अंतरात्मा ये दोनों अगर स्वच्छता, दोनों में अगर स्वच्छता प्रदान होती है तभी तो ईश्वर आत्मसात होते हैं।
जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो ईश्वर को आत्मसात करने का ये एक बहुत बड़ा साधन है और इसलिए हमारे देश में, हमारे राज्य में बहुत श्रद्धा, विश्वास, आस्था और निष्ठापूर्वक व्रती लोग छठ व्रत करते हैं और इसे बहुत संयम पूर्वक इस व्रत को करने का प्रयत्न करते हैं।
आपने पहले दिन के विधान के बारे में बताया कि नहाए खाए के दिन किस तरीके से जो व्रती हैं वो सुपाच्य भोजन करते हैं और उसे प्रसाद के रूप में जो पूरे परिवार के लोग हैं उसे ग्रहण करते हैं। इसके अलावा भी जब दीपावली का के पर्व के बाद भाई दूज का पर्व होता है, उस उस वक्त से ही तैयारी शुरू हो जाती है छठ पर्व की।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर मैं देखूँ तो जो व्रती होते हैं वो जो गेहूँ है उसे सुखाना और वहाँ बैठ कर के कि कहीं से भी कोई जूठन ना हो जाए, एक कंकड़ ना रह जाए, बहुत बड़ी बात लगती है। अगर उसकी शुरुआत को भी आप देखें तो वहाँ क्या विधान रखना होता है, मैं थोड़ा पहले जा रही हूँ।
हाँ, दरअसल ऐसा है ना कि अगर हम पूजन के लिए जो भी कुछ उपयोगी होता है ना, ये बड़ा नियम संयम का पर्व है।
हम्म। जी। हम्म।
क्योंकि कई कहानियाँ ऐसी है छठ से जुड़ी हुई, जो सूर्य जो है ना वो निरोगी आरोग्यम कहा गया है शास्त्रों में कि आरोग्यम भास्करादिच्छेत धनमिच्छेत हुताशना, हमारी आरोग्यता की रक्षा भगवान भास्कर ही करते हैं।
जी।
तो भगवान सूर्य नारायण जो हैं वो हमें स्वस्थ करते हैं। तो सूर्य के पूजा में अन्न, जल, सब पवित्रता, जितने पवित्र होंगे ना वो स्वीकार्य होगा। इसलिए इसमें बहुत सूचिता की आवश्यकता होती है और व्रती लोग बहुत सूचिता पूर्वक एक एक चीज़ को बड़ी बारीकी से रखते हैं। जैसे गेहूं हुआ या प्रसाद बनेगा या ठेकुआ बनेगा या जो भी कुछ आएगा उसको बहुत सूचिता पूर्वक अर्पण के अर्पण के समय तक सूचिता पूर्वक उसका विधान है।
हम्म। जी।
क्योंकि सूचिता में ही ईश्वर का वास है। जितने आप सुचिता में रहेंगे ईश्वर वही कहा गया है कि देवो भूत्वा देवान्यशेत, देवता को जो भी अर्पण करे उसमें दैवत्व ला दीजिए, तभी देवता को आप अर्पण कर सकते हैं।
क्या बात है। हम्म, सही कहा आपने।
तो देवो भूत्वा देवान्यसेत की जो परंपरा रही है, इसलिए हर चीज़ में सुचिता पूर्व से ही लोग गेहूं आदि जो भी पूजन के उपयोगी सामग्रियां हैं उसको पवित्रता पूर्वक रखते हैं।
हम्म। जी, जी। जैसे कि आपने कहा कि पूरे ध्यान से, मनोयोग से तैयारियाँ की जाती हैं। इस पर्व में जो भी चीज़ चढ़ाया जाता है, अर्पण किया जाता है, उसमें ख्याल रखा जाता है कि जो भी वस्तु है वो काफ़ी पवित्रता के साथ तैयार की जाए। बहुत अच्छी बात आपने ये कही कि जो भी हम ईश्वर को अर्पण करते हैं, वो ईश्वर जिसने इस सृष्टि की रचना की है, जिसने हमें जीवन दिया है, उन तक पहुंचाने का जो भी अर्पण करते हैं वो पवित्र हो, वो वो पूरी निष्ठा के साथ उन्हें भेंट किया जाए, इसकी बहुत आवश्यकता है और इसका पूरा ध्यान इस पर्व में रखा जाता है।
अ, अगर मैं दूसरे दिन की बात करूँ, नहाए खाए के बाद जो पूजा होती है छठ में, महापर्व में, वो है खरना की पूजा का विधान है। तो खरना की पूजा का क्या विधान है वो हमारे दर्शकों के लिए बताएं आप।
देखिए, खरना पंचमी तिथि को की जाती है।
जी।
पंचमी तिथि को व्रती लोग निराहार उपवास रखते हैं प्रातःकाल से, और सायंकाल में सायंकाल में जो है सूर्यदेव का पूजन करते हैं।
हम्म।
और सूर्यदेव को पूजन कर खासकर पायस खीर जो बनता है इसमें गुड़ गुड़ दे करके, क्योंकि गुड़ में जो है ना वो सूर्य तत्व है, सूर्य तत्व है, अग्नि तत्व है, तो गुड़ मिश्रित खीर बनता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
कई जगह भा मतलब चावल भा मतलब जिनको जो रोटी मतलब ये सब भी अर्पण करते हैं लोग, तो शुचितापूर्वक उसे उन्हें करके और सायंकाल में मतलब एक चीज़ लकड़ी का, लकड़ी वगैरह सब एकत्रित करके और मिट्टी के बर्तन में, खासकर देखा जाता है कि मिट्टी के बर्तन में लोग खीर बनाते हैं और खीर बनाकर उसे सूर्य भगवान को सर्वप्रथम अर्पण करते हैं और सूर्य भगवान को वो प्रसाद अर्पण करने के बाद स्वयं प्रसाद ग्रहण करते हैं और एक भुक्त मतलब उस दिन एक ही संध्या व्रती लोग भोजन करते हैं।
अलग-अलग जगहों पे विधान है, है ना? हम्म। जी जी। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा, अच्छा।
वहाँ भी एक नियम है, एक संध्या भोजन करेंगे और वही जो खरना के दिन व्रती लोग भोजन करते हैं, खरना लोहंडा जो भी प्रचलित शब्द है इसका, हर जगह कई जगह खरना तो कई जगह लोहंडा नाम से जाना जाता है ये पंचमी तिथि को।
जी, जी। हम्म। अलग-अलग नाम से कहते हैं। जी। हम्म।
तो वो सूर्य भगवान को अर्पण कर स्वयं ग्रहण करते हैं। साथ ही जो भी व्यक्ति मतलब श्रद्धालु होते हैं उन्हें सबको वो प्रसाद दिया जाता है।
हम्म।
उस प्रसाद की बहुत महिमा है, खरना की प्रसाद। सब लोग इच्छा रखते हैं कि मैं खरना का प्रसाद थोड़ा तो अवश्य ही ग्रहण करूं।
जी।
क्यों? क्योंकि खरना के प्रसाद ग्रहण करने से आपके शरीर में चर्म रोग आदि कष्ट नहीं होता।
हम्म।
चर्म रोग वगैरह जो व्याधियां हैं शरीर में उससे निवृत्ति मिलती है।
हम्म।
क्योंकि सूर्य जो है चर्म रोग आदि कारक ग्रह हैं, तो मान्यता ऐसी है हमारे यहाँ कि खरना का प्रसाद ग्रहण करने से चर्म रोग चर्म रोग आदि पीड़ा से मुक्ति मिलती है।
मुक्ति मिलती है।
तो आस्थापूर्वक लोग सभी, एक तो जो व्रती होते हैं वो ग्रहण करते ही हैं, साथ ही सभी भक्तों को सर संबंधी जितने होते हैं, बड़ा उत्सव सा माहौल होता है खरना का, उन सबको प्रसाद पंचमी तिथि को सायंकाल ग्रहण करवाते हैं सूर्य भगवान को अर्पण कर।
हम्म, हम्म।
और इसमें खासकर अगर आम की लकड़ी से बनाया जाए, आ, मिट्टी के बर्तन में बनाया जाए, तो वो बहुत ही श्रेष्ठ होता है।
जी।
बहुत बढ़िया आपने बताया कि जैसे खरना के विधान के बारे में आपने बताया कि किस तरीके से पूजा की जाती है और आम की लकड़ी का बड़ा महत्व होता है, मिट्टी के बर्तन पर जो भी खीर है उसे बनाया जाता है और प्रसाद का वितरण किया जाता है। बहुत सुंदर परंपरा हमारे इस छठ पर्व की। जो ये पर्व है वो हमें संदेश देता है कि जो हम अपने जो हमारी इंद्रियां हैं उस पर हम नियंत्रण रखें और हम ईश्वर के प्रति समर्पण भाव रखें। आपने हमें बहुत विस्तार से बताया कि किस तरीके से नहाए खाए का विधान किया जाता है और खरना पूजा का विधान किया जाता है। कुछ बातें और भी जानना चाहूँगी अपने दर्शकों के लिए। जो ये महापर्व है इससे जुड़ी हुई कई कथाएं भी प्रचलित हैं। महाभारत काल में इस पूजा को किया गया, अ, हर युग में ये पूजा, इस पूजा को अ, किया गया है। उसके बारे में कुछ कथाओं के बारे में जानकारी चाहूँगी आपसे।
हाँ निहारिका जी, ऐसा है ना कि ये पर्व के संबंध में बहुत सारे कथाएं प्रचलित हैं, बहुत सारे।
हम्म। जी।
ये पर्व छठ का पर्व के संबंध में एक कथा स्कंद से जुड़ी हुई है। स्कंद, स्कंद माता जो होते हैं, स्कंद, गंगा देवी ने एक स्कंदकार बालक को जन्म दिया, जिसे सरकंड के वन में जाकर के उस बालक को छोड़ दिया गया और उस बालक को छोड़ दिया गया जिसे उस वन में छह कृतिकाएं निवास करती थी उस वन में, और वो छह कृतिकाओं ने उस बच्चे का पालन किया, लालन पालन पोषण, छह कृतिकाएं उस बच्चे का लालन पालन।
हम्म। अच्छा।
जब वो बड़ा हुआ तो उसी का नाम स्कंद पड़ा, स्कंद।
हम्म। अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म।
इसी कारण से उसका नाम स्कंद पड़ा, स्कंद उस बच्चे का नाम पड़ा। ये कृतिकाएं कार्तिक की छह माताएं हुई, कार्तिक की, जिन्हें हम छठ माता या छठी मैया भी कहते हैं।
अच्छा, अच्छा। जी, जी।
यह घटना, यह घटना जो घटी वो उसका नाम कार्तिक, मतलब कार्तिक पड़ा, कार्तिक पड़ा उसका नाम।
हम्म।
इसलिए यह व्रत प्राचीन काल से कार्तिक मास पड़ा, कार्तिक मास का नाम पड़ा। और यह व्रत प्राचीन काल से स्कंद षष्ठी नाम से प्रचलित हुआ और कार्तिक मास के षष्ठी तिथि को मनाने की परंपरा रही, ऐसा देवी भागवत के अनुसार बतलाया गया है।
अच्छा, अच्छा। जाना जाता है। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
मूल प्रकृति के, मूल प्रकृति स्वरूपा, ये तो सृष्टि जो है वो प्रकृति पुरुष पे आधारित है।
बिल्कुल। हम्म।
पुरुष रूप में अगर <clears throat> साक्षात शिव है या परमेश्वर है तो प्रकृति रूपा परमेश्वरी है।
बिल्कुल।
अगर परमेश्वर है, उनकी सत्ता है तो परमेश्वरी है, और परमेश्वर परमेश्वरी के संयोग से ये सृष्टि रचा गया और ये सृष्टि चल रहा है।
हम्म। जी।
तो वो मूल प्रकृति के छठे अंश होने के कारण ये षष्ठी देवी हुई और षष्ठी देवी का छठे दिन सायंकालीन अर्घ दिया जाता है।
हम्म, हम्म। जी। अर्घ दिया जाता है। हम्म।
और षष्ठी देवी को प्रतिहार षष्ठी कहा गया।
हम्म।
प्रतिहार जो है ना, सूर्य के रथ के जो आगे शक्ति होती है उनका नाम प्रतिहार है।
अच्छा। हम्म।
तो सूर्य के रथ के आगे सप्ताश्व रथ है सूर्य भगवान का, और उसके आगे की जो शक्ति है वो प्रतिहार है, तो षष्ठी देवी हैं।
जी।
तो सायंकालिक अर्घ जो है वो षष्ठी देवी के निमित्त और गंगा जी में, चूँकि गंगा के पुत्र है, गंगा को पवित्र नदियों में पवित्र नदी माना गया, तो गंगा हो या कहा गया कि उस समय में जो भी तालाब हो, सरोवर हो, सब गंगा समतुल्य हो जाते हैं सूर्य की किरण के प्रभाव से।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। अच्छा।
तो लोग तालाब में, नदी में, सरोवर में, जहाँ जो नदियाँ, तालाब वगैरह जो उपस्थित होता है वहीं छठ व्रत आरंभ कर देते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और कई कथाएं हैं।
हम्म।
भविष्य पुराण में महाराज युधिष्ठिर से जुड़ा हुआ कथा है।
अच्छा अच्छा।
जब युधिष्ठिर को वनवास हो गया, बहुत सारे विपत्तियां हो गई, राज्य साम्राज्य चला गया, तो द्रौपदी ने 108 नामों से सूर्य भगवान को उपासना की और द्रौपदी ने उपासना की और साथ ही छठ व्रत भी रखे।
हम्म। उपासना की, उनकी पूजा की। जी।
और छठ व्रत रखने से पुनः सूर्य की कृपा से जब जुए में सब कुछ हार गए और वनवास में पांचों पांडव भ्रमण कर रहे थे उस समय, तो द्रौपदी ने यह व्रत किया और द्रौपदी को द्रौपदी व्रत करने से पांडवों का पूरा साम्राज्य लौट गया, वापस मिला।
अच्छा। हम्म। जी। वापस मिला उन्हें। हम्म।
तो एक कथा ये भी है। एक कथा और है जो अत्रि मुनि की पत्नी अनुसुईया, अनुसुईया से कार्तिक शुक्ल षष्ठी को भगवान सूर्य के सूर्य को अर्घ दिया गया, दी वो।
जी। हम्म। अच्छा।
अनुसुईया के सास जो थी ना, एक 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 ये बहुत बड़ा देखिएगा कि लोक व्यवहार में देखा जाता है कि छठ में जो मांगने के लिए आते हैं ना कोई, उनको निरादर नहीं किया जाता, उनको कुछ न कुछ लोग दे ही देते हैं, उनको वापस नहीं करते।
जी। हम्म हम्म। देते हैं। निराश नहीं करते। जी।
इसका भी कारण है।
हम्म।
इसका कारण ये है कि अनुसुईया अत्रि मुनि की पत्नी अनुसुईया थी।
जी जी।
अनुसुईया के अनुसुईया के जो सास थी ना, वो बहुत बड़े कंजूस थी, बहुत कंजूस। और वो सूर्य की और अनुसुईया जो थी वो सूर्य भक्त सब और उदार हृदय थी, बहुत उदार हृदय के थी।
जी जी।
उन्हें कोई कुछ मांगने आता सब दे देती वो, पर और परोपकार की भावना।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और वो उतनी ही कंजूस, उनसे मांगने के लिए कोई कुछ आया तो वो देती ही नहीं थी।
जी जी।
उनकी कंजूसी से ऐसा हुआ कि सूर्य भगवान, और अनादर भी था, तो सूर्य भगवान रुष्ट हो गए और उनके शरीर में, उनकी सास के शरीर में कुष्ठ रोग हो गया।
अच्छा। हम्म
परंतु उनकी पुतोहू अनुसुईया जो थी वो बहुत ही उदार उदार हृदय थी और सूर्य के उपासक भी थी।
हम्म। जी जी।
उन्होंने जो सूर्य की उपासना की उससे सूर्य प्रसन्न होकर के अनुसुईया माता को
हम्म हम्म।
अनधन सब प्रदान किए और निरोगिता भी उनको रोग, उनके सास को रोग से भी निवृत्ति मुक्त हुआ।
मुक्त किया उन्होंने।
तो एक कथाएं ये भी है।
जी, जी, जी।
तो अनेकानेक कथाएं, भविष्य पुराण हो, ब्रह्म वैवर्त पुराण हो, या पुराणों में छठ से संबंधित वर्णित है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। बहुत सारी कथाओं का उल्लेख मिलता है। जी।
और ये पर्व अति प्राचीन काल से हमारे देश में, हमारे राष्ट्र में
हम्म। किया जा रहा है, लोग बड़े ही श्रद्धा के साथ करते हैं।
किया जा रहा है। और एक कथा तो ऐसा है कि जरासंध के जो प्रपितामह थे, क्योंकि बिहार से इसका बहुत बड़ा संबंध है, तो एक कथाएं ऐसे भी देखने को मिलता है कि जरासंध के जो प्रपितामह थे और महान प्रतापी राजा जरासंध थे यहाँ के, तो उनके प्रपितामह को कुष्ठ रोग हो गया था, पितामह को।
जी, जी। हम्म।
तो उन्होंने यही प्रतिहार षष्ठी को सूर्य व्रत उन्होंने किया और उसे करने से उनके पितामह का कुष्ठ रोग आदि जो शरीर में था वो सब दूर हो गया।
जी। हम्म।
तो दूर हो जाने से जब राजा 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 थे और बहुत ही प्रतापी राजा थे जरासंध, तो उसी समय से राज्य में चूँकि उनका कल्याण हुआ, कल्याण होने से ये पूरा विकसित हो गया और बिहार से इसका एक संबंध बना। और एक कथा ये भी है कि जरासंध से संबंधित कि उस समय में उनके पितामह को सूर्य भगवान की कृपा से कुष्ठ रोग से मुक्ति मिली और समस्त उनके राज्य में धूमधाम, उत्साह और उमंग पूर्वक, श्रद्धा विश्वास पूर्वक राजा से लेकर प्रजा तक सारे व्यक्ति छठ और सूर्य, छठ मैया की पूजा और सूर्य उपासना करने लगे।
जी, जी। हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। आपने जैसे कि बहुत सारी कथाओं के बारे में हमें बताया, इसके साथ ही राजा कर्ण ने भी छठी मैया की पूजा की, सूर्यदेव की उपासना की, राजा प्रियव्रत की कथा है जैसा कि आपने भी उल्लेख किया, राम जी ने, सीता जी ने भी इस व्रत को किया कि बहुत सारी कथाएं, कथाओं का उल्लेख मिलता है।
हाँ, बहुत सारे, बहुत सारी कथाएं।
और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर शरीर में कोई कष्ट हो उसके निवारण के लिए, अपनी सुख शांति समृद्धि के लिए और संतान प्राप्ति के लिए इस छठ पर्व की अपरंपार महत्ता है और बड़े ही पवित्रता और बड़े ही श्रद्धा के साथ हम सभी इस पर्व को करते हैं। अगर मैं इसके तीसरे दिन के बारे में ज़िक्र करना चाहूँ, जैसा कि हम अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य देते हैं और बड़ा ही विशेष है ये अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य देना, क्योंकि कहते हैं कि उगते हुए सूर्य को तो हर कोई नमस्कार करता है, पर इस छठ पर्व की विशेषता है कि हम अस्ताचलगामी सूर्य को भी नमन करते हैं और उनके प्रति श्रद्धा अर्पित करते हैं और जो कुछ भी संसार को उन्होंने दिया है उनकी रश्मियों के माध्यम से जो जीवन का संचार है उसके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। इस दिन के विधि विधान की भी जानकारी अपने दर्शकों के लिए चाहूँगी। सुबह से ही व्यस्तता रहती है घर में।
हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, प्रातःकाल से बड़े उमंग में सारे लोग रहते हैं और शुद्धता पूर्वक हर चीज़ का निर्माण करते हैं।
जी, जी। जी। हाँ।
जैसे इसमें इस व्रत में छठ में ठेकुआ, भुसवा, नारियल, हल्दी, गन्ना, केला, मिष्टान आदि सूप के डाली में या सूप के डाली में लेकर सूर्य षष्ठी व्रत को अर्घ देते हैं सायंकालिक।
हम्म। हम्म।
और इन चीज़ों को बहुत पवित्रता से, शुद्धता से हर चीज़ का व्यवस्था करते हैं गृहस्थाश्रमी लोग।
मनाया जाता है। हम्म।
और उसके बाद सायंकाल नदी में जाके तालाब या आज मतलब आज के संदर्भ में तो कहीं भी लोग अपने घर में भी छठ मना रहे हैं, सही है। भाव मिच्छन्ति देवता कहा गया है कि देवता तो भाव में ही विद्यमान होते हैं, तो भावपूर्वक लोग घर में भी मना रहे हैं छठ व्रत, तो अच्छा है, लेकिन भाव रहना चाहिए ईश्वर पे।
जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो भावपूर्वक लोग सायंकालीन अर्घ देते हैं। तो सायंकालीन अर्घ जो होता है ना, वो शक्ति के निमित्त होता है।
जी। अच्छा।
सूर्य की जो शक्ति है प्रतिहार षष्ठी, जो अभी मैं छह माताओं का वर्णन किया, तो सायंकालिक अर्घ उनके निमित्त, तो चूंकि वो उनको प्राप्त कैसे होगा, तो वो तो सूर्य की ही शक्ति है।
हम्म हम्म।
तो सूर्य के निमित्त, सूर्य को ही सामने रखकर, सूर्य को ही ध्यान कर कर, सूर्य के शक्ति के निमित्त सायंकालीन अर्घ दिया जाता है षष्ठी देवी को, षष्ठी को।
अच्छा। हम्म।
और उसके बाद सब घर आते हैं। लेकिन प्राचीन काल में तो ऐसा देखा जाता था कि सूर्य षष्ठी के दिन रात्रि काल में, सायंकाल में अर्घ देने के बाद लोग भरा जागरण करते थे।
जी।
इस रात जागरण का भी बहुत विशेष महत्व है।
हम्म।
जागरण मतलब सोते नहीं थे, और रात भर जो है संकीर्तन, भजन, ईश्वर स्मरण करते हुए पुनः प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में तीन बजे से सप्तमी का आरंभ हो जाता।
जी जी जी।
तो इस दिन जागरण करना चाहिए और ईश्वर नाम संकीर्तन करना चाहिए और पुनः अगले दिन प्रातःकालीन अर्घ के लिए लोगों को उद्यत होना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। आपने जैसे कि कहा कि लोग रात्रि जागरण करते हैं, जिन जो व्रती हैं उनके परिवार के लोग। अब भी कई जगह ऐसा देखा जाता है कि लोग छठ घाट पर ही रह जाते हैं सुबह के अर्घ्य तक करने के पश्चात ही वो पारण कर कर के वहाँ से अपने घरों की ओर प्रस्थान करते हैं। बहुत ही सुंदर परंपरा है छठ महाव्रत की। अगर मैं बात करूँ चार दिवसीय इस महापर्व के बारे में, आपने बताया कि कैसे नहाए खाए से शुरुआत होती है, दूसरे दिन खरना पूजा का विधान है, तीसरे दिन हम अस्ताचलगामी सूर्यदेव की उपासना करते हैं, छठी मैया की पूजा करते हैं और चौथे दिन का जो दिन होता है उस दिन उदयगामी सूर्य को उदित होते हुए सूर्यदेव को नमन करते हैं, अर्घ्य अर्पित करते हैं, पूजा का विधान है। उस दिन कैसे पूजा करते हैं, उसका क्या विधान है, ये हमें बताएं।
दरअसल सप्तमी तिथि के जो स्वामी ग्रह होते हैं ना, वो सूर्य ही हैं।
हम्म। अच्छा।
सूर्य भगवान का जन्म सप्तमी तिथि को ही हुआ था, तो सप्तमी तिथि सूर्य भगवान को बहुत प्रिय तिथि है।
हम्म। अच्छा। प्रिय तिथि है। जी जी।
तो इस दिन प्रातःकाल लोग सूर्य भगवान को अर्घ प्रदान करते हैं अर्घ में देखिए, एक जल से अर्घ देते हैं और दूध से भी अर्घ देते हैं, क्योंकि गाय के दूध को बहुत पवित्र माना गया, क्योंकि गाय में तो सभी देवी देवताओं का वास है।
हम्म। हम्म। जी जी। अच्छा। हम्म।
कहा जाता है कि मतलब वो जितने वो सामग्रियां होती हैं उस पर अगर एक एक बूंद गाय का दूध भी पड़ जाए तो दूध से वो अमृत तत्व हो जाता है।
हम्म। अच्छा।
तो अमृत तत्व होने के कारण लोग जल से भी, दूध से भी उदय उदयगामिनी उदयगामी सूर्य को अर्घ प्रदान करते हैं।
जी। हम्म।
सूर्य की सूर्य को अर्घ प्रदान करने से हमें जो है बहुत सारा लाभ मिलता है।
जी।
ऐसे तो लोग षष्ठी मतलब ये छठ में तो करते ही हैं, अगर नित्य इस चीज़ को अपना लेना, सूर्य को अर्घ देना, तो सूर्य को अगर नित्य व्यक्ति स्नान के पश्चात अर्घ दें तो सूर्य को अर्घ देने से मनोरोगी नहीं हो सकते आप।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
आप मनोरोगी नहीं हो सकते, आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रह सकता, आपको कोई जटिल रोग नहीं हो सकता, आपको आपके शरीर में रक्त अल्पता नहीं हो सकती, आपको कुष्ठादि रोग नहीं हो सकता, अगर नित्य सूर्य को वंदन करते हैं।
जी जी। हम्म। जी।
अगर लोग नित्य नहीं करते हैं तो सप्तमी को जो सूर्य अर्घ देते हैं, इससे व्यक्ति की व्यक्ति को चक्षु की निरोगिता प्राप्त होती है, इससे तेजस्वी बुद्धि प्राप्त होती है, रक्तहीनता जो होता है नहीं रहती, यक्ष्मा चर्म रोग रोगादिक आदि आदि पीड़ाओं से मुक्ति के साथ हमारी जो आध्यात्मिक ऊर्जा है, ऊर्जा ऊर्जा का संचार सूर्य से ही होता है।
हम्म। जी जी। अच्छा। हम्म। कोई समस्या नहीं रहती है। हम्म। जी जी। हम्म।
तो हम में जो पॉजिटिव एनर्जी है या हम में जो सकारात्मक ऊर्जा है, उस ऊर्जा का प्रभाव में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती है।
वृद्धि होती है। हम्म हम्म हम्म।
और इसलिए लोग आस्थापूर्वक, और ये लोक आस्था का पर्व है। प्राय आप सभी पर्वों को देखेंगे जिसमें पंडित पुरोहित आदि की आवश्यकताएं होती है, परंतु छठ ही एक ऐसा पर्व है जिसमें मतलब आप ईश्वर से डायरेक्ट जो है कोई माध्यम की आवश्यकता नहीं, सीधे जुड़ जाते हैं।
जी। अपनी भूमिका होती है। हम्म। जी। सीधे जुड़े होते हैं। हम्म। सही कहा आपने, बिल्कुल सही।
तो इसमें कहीं पर भी कई लोग कथाएं भी करते हैं, पूजन भी करते हैं, परंतु ज़्यादातर लोग ये पूर्णतः आस्था का पर्व है और हम उदयाचल सूर्य को अर्घ प्रदान करते हुए और सूर्य को नमन करते हैं।
हम्म। उन्हें नमन करते हैं, छठी मैया की पूजा करते हैं।
और अगर इस मंत्र से ए ही सूर्य सहस्रांशो तेजो रासे जगतपते गृहाण गृहाणार्घ मया दत्तम संज्ञया सहित प्रभो, इस मंत्र से अर्घ प्रदान करें।
हम्म।
या नमो विवस्वते ब्रह्मण वासते विष्णु तेजसे जगत सवित्रे सुचये सवित्रे कर्मदायिने एकोर्घा भगवते श्री सूर्य नारायणाय नमः, इस मंत्र से अर्घ अर्पित करें।
हम्म हम्म। हम्म।
और सूर्य भगवान को ओम यवा कुसुम संकाशम काश्यपेयम महाद्युतिम ध्वांतारिम सर्वपापग्नम प्रणतोष्मि दिवाकरम, इस मंत्र से अगर सूर्य भगवान को सप्तमी के प्रातःकाल अर्घ प्रदान करते हुए, नैवेद्य प्रदान करते हुए प्रणाम करते हैं तो एक असीम ऊर्जा की प्राप्ति होती है जो हमारे जीवन के लिए बहुत ही आनंददायी, सुखदायी, बुद्धिदायी सब प्राप्त होता है हमें।
हम्म। जी जी, बहुत अच्छे से आपने ये बताया कि किस तरीके से अगर हम सूर्य उपासना करते हैं तो हमें बहुत तरह के फ़ायदे मिल सकते हैं, हमारे शरीर को, हमारे मन को, हमारी जो आत्मिक चेतना है उसमें विकास हो सकता है। आपने कहा कि छठ पर्व के दिन तो हम अर्घ्य देते ही हैं, अगर हम प्रतिदिन इसे शामिल कर लें अपनी दिनचर्या में, सूर्यदेव को नमन करें, उन्हें अर्घ्य दें, तो हमें बहुत फ़ायदे मिल सकते हैं। मैं जानना चाहूँगी कुछ वैज्ञानिक पक्ष के बारे में भी, कुछ जो परिवर्तन होते हैं, ज्योतिष क्या कहता है इस पूजा के बारे में, थोड़ी जानकारी दें।
देखिए, ज्योतिष हाँ, ज्योतिष विज्ञान के ज्योतिष विज्ञान के तो आधार ही सूर्य है।
हम्म। जी।
ये आकाश मंडल जो है वो 360 अंशों में विभाजित है।
हम्म। अच्छा।
मतलब हमारे आचार्यों ने सूर्य चौथी शताब्दी में मतलब वेद वेद के छह अंगों में ज्योतिष शास्त्र की संज्ञा मिली, नेत्र की संज्ञा मिली।
हम्म।
नेत्र का काम होता है देखना, और सूर्य से बड़ा नेत्र कौन हो सकता है जो समस्त विश्व को देख सक देखता है।
जी जी। जी।
और सूर्य जो है वो ग्रहराज हैं।
हम्म।
तो 360 अंश में सम, समस्त ब्रह्मांड है। उसमें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, तीस तीस अंशों का बारह राशि हैं, तीस तीस अंशों का है।
जी जी।
तो राशि नाम उदयो लग्नम, सूर्य जिस राशि में उदित होते हैं वही लग्न होता है। सूर्य जिस राशि में पूर्व स्वस्तिक में उदित होते हैं वही संक्रांति होती है। और सूर्य का महीना जो है वो 360 दिन का होता है, परफेक्ट 360 दिन का, जिसे हम सौर मास कहते हैं। और आचार्यों ने हमारे हमारे भारतवर्ष में तो नवधा वर्ष का मान, यहाँ पर नौ तरह से वर्ष आमनन करते हैं ज्योतिष शास्त्र में।
हम्म हम्म।
बड़ा हाँ।
जैसा कि आपने बताया कि ज्योतिष के अगर हम के बारे में अगर हम जिक्र करें तो सूर्य देव की अपरंपार महिमा है और हमारा ये छठ पर्व भी सूर्य देव को नमन करने का पर्व है और उन्हें उनके प्रति कृतज्ञता अर्पित करने का पर्व है जो जीवन का संचार उसने पूरी वसुधा पर दिया है।
हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बिल्कुल, सूर्य ही परमेश्वर है।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए आचार्य जी।
धन्यवाद, धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार। और दर्शकों, आज हमने बातचीत की ज्योतिषाचार्य डॉक्टर राजनाथ झा जी से। बहुत विस्तार से आपको बताया कि किस तरह से इस महापर्व छठ की पूजा का विधि विधान है, कौन सी कहानियां हैं और किस तरह से हम शुचिता और पवित्रता का पालन कर सकते हैं। जानकारियां अहम होती है, इसलिए आपसे भी कहूँगी कि कैसा लगता है आपको हमारा ये कार्यक्रम, हमें ज़रूर लिख भेजें, हमें ख़त लिखें, हमें ईमेल करें और इसके लिए नोट करिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान द्वारा केंद्र निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at Gmail dot com. नमस्कार।